एक बेहद अहम खबर की ओर। आज रक्षा अधिग्रहण परिषद की अहम बैठक होने वाली है, जिसमें दो लाख करोड़ की रक्षा खरीदारी को मंजूरी मिल सकती है। तमाम जानकारी हमारे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी दे रहे हैं।
Defence acquisition council की काफ़ी अहम बैठक होने जा रही है, जिसमें करीब दो लाख करोड़ रुपए की लागत की जो military projects हैं उसको मंजूरी मिल सकती है। सूत्र हमें बता रहे हैं कि कई ऐसे इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट्स हैं जो कि एजेंडे में शामिल हैं। अगर आप उस पर नज़र डालें तो करीब संतानवे light combat aircraft mark one A है। इसके अलावा काउंसिल के सामने 84 Su-30MKI जो है उसको भी अपग्रेड करने का प्रस्ताव है। आ, ये दोनों ही प्रोजेक्ट्स जो हैं indian air force की अगर बात करें तो सबसे बड़ा प्लान है उनके जो उनके पास जो फ्लीट है उसको अपग्रेड करने की दिशा में। इसके अलावा एक सौ छप्पन लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर प्रचंड उसको भी अक्वायर करने की योजना है और ये भी एजेंडे में शामिल है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है और सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें यह है कि जो ये जो इन फाइटर जेट्स को अपग्रेड करने की प्रक्रिया है वो देश के अंदर ही उसको अंजाम दी जाएगी। तो जाहिर तौर पे आत्मनिर्भर भारत डिफेंस इक्विपमेंट की बात अगर आप करें तो उस दिशा में काफ़ी इंपॉर्टेंट कदम है। जैसा कि आपको पता है कि defence ministry ने पहले ही करीब ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए की लागत से करीब बारह सौ थर्टी फाइव जेट्स की मैन्युफैक्चरिंग की योजना को मंजूरी दे दी है और hal को ये ऑर्डर मिला है। hal उसकी मैन्युफैक्चरिंग करेगी और इसमें जो इंडिजीनियस कंटेंट है वो 50 परसेंट से भी ज़्यादा है।
शुक्रिया प्रकाश और ये एक्सक्लूसिव जानकारी ET Now Swadesh की तरफ से लेकर।